बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, AZ International की जानिब से खुशामदीद। Hamari Dunya वाक़िफ़ियत आमा, जमात सोम, सबक नंबर एक, सफ़ा नंबर तीन ता आठ, बाब नंबर एक, सूरज। तारुफ। अगर हम दिन के वक्त आसमान की तरफ देखें तो चमकता हुआ सूरज दिखाई देता है। रात के वक्त आसमान पर रोशन चांद और बेशुमार तारे नज़र आते हैं। सूरज, चांद, तारों और ज़मीन जैसे अजसाम से मिलकर ये कायनात बनी है। बहुत सारे अजसाम अपने मैदान में रहकर सूरज के गिर्द गर्दिश करते हैं। इन अजसाम को सियारे कहते हैं। ज़मीन भी एक सियारा है। ये दो तरह की हरकत करती है। जैसे कि प्यारे बच्चों, आपको इस तस्वीर में आसमान पर सूरज चमकता दिखाई दे रहा है। सूरज, ज़मीन सूरज के गिर्द एक तयशुदा रास्ते पर हरकत करती है। इस रास्ते को मदार कहते हैं। ज़मीन सूरज के गिर्द मैदान में अपना चक्कर तकरीबन तीन सौ पैंसठ दिनों में मुकम्मल करती है। इस हरकत की वजह से मौसम बनते हैं। ज़मीन की दूसरी हरकत अपने महवर के गिर्द है। महवर एक फ़र्ज़ी खत है जो शुमाली और जनूबी कुतुब में से गुजरता है। ज़मीन इस महवर के गिर्द भी घूमती है। इस तरह की हरकत की वजह से दिन रात बनते हैं। बुनियादी सिमतें। ज़मीन पर किसी मुकाम की निशानदही करने के लिए हम सिमतों को इस्तेमाल करते हैं। सिमतों को जानने से हमें पता चलता है कि किसी मुकाम के दाएं बाएं या सामने और पीछे कौन-कौन से मकामात हैं। इसको किसी चीज़ का महल्ले वकू कहते हैं। महल्ले वकू जानने के लिए सिमतों का जानना ज़रूरी है, इसलिए हम पहले सिमतों को जानते हैं। मैदान में सुबह के वक्त आप उस जानिब मुंह करके खड़े हो जाएं जिस तरफ से सूरज तुलू होता है। इस सूरत में आपके सामने मशरिक और पीछे मगरिब होगा। आपके दाएं जानिब जनूब और बाएं जानिब शुमाल है। जैसा कि आपको तस्वीर में दिखाया गया है कि अली का मुंह सूरज की तरफ है, इसलिए अली के सामने मशरिक और पीछे मगरिब है। अली के दाएं जानिब जनूब और बाएं जानिब शुमाल है। सूरज का तुलू और गुरूब होना। जब हम सुबह के वक्त मशरिक की जानिब देखें तो यूँ महसूस होता है कि सूरज मशरिक से तुलू हो रहा है और आहिस्ता आहिस्ता आसमान में बुलंद होता जा रहा है, मगर ऐसा हरगिज़ नहीं है।
सूरज ज़मीन के गिर्द गर्दिश नहीं कर रहा, बल्कि जब ज़मीन अपने महवर के गिर्द मगरिब से मशरिक की जानिब घूमती है तो इस वक्त हमें ये महसूस होता है कि सूरज मशरिक से तुलू होता है और आसमान पर हरकत करते हुए मगरिब में गुरूब होता है। जब रोशनी किसी रोशन जिस्म से खारिज होती है तो सीधी लाइन में सफ़र करती है। अगर इसके रास्ते में कोई शफाफ चीज़ रखें तो इसमें से गुज़र जाती है। मसलन खिड़की के शीशे में से रोशनी गुज़र जाती है, लेकिन अगर रोशनी के रास्ते में कोई गैर शफाफ जिस्म रखें तो रोशनी इसमें से नहीं गुज़र सकती। जिस जिस्म के पीछे रोशनी नहीं, बल्कि तारीकी होती है, इस तरीकी को साया कहते हैं। साया बनने के लिए रोशन जिस्म का होना ज़रूरी है। साया हमेशा रोशन जिस्म की मुखालिफ सिमत में बनता है। रोशन जिस्म और गैर शफाफ जिस्म में फासला बदल जाए तो साये की शक्ल और लंबाई भी बदल जाती है। जब सूरज आसमान पर तुलू होता है तो इस वक्त चीज़ों के साए लंबे होते हैं और मगरिब की जानिब बनते हैं। जैसे जैसे सूरज बुलंद होता है, साए छोटे होते जाते हैं। शाम के वक्त सूरज गुरूब होता है और इस वक्त फिर साए लंबे होते हैं और मशरिक की जानिब बनते हैं। साया की बनावट। जब कोई गैर शफाफ चीज़ रोशनी के रास्ते में रख दी जाती है तो रोशनी इस चीज़ में से नहीं गुजर सकती। गैर शफाफ चीज़ के पीछे बनने वाला तारीक हिस्सा साया कहलाता है। सूरज की सिमत के साथ हमारे साये की सिमत, मकाम और साइज़ भी तब्दील हो जाता है। मसलन सूरज जब सुबह निकलता है तो साए लंबे होते हैं और दोपहर को छोटे और शाम को दोबारा लंबे हो जाते हैं। ज़रा सोचिए, आप दिन के मुख्तलिफ़ औक़ात में अपना साया देखिए, क्या आपको कोई तब्दीली महसूस हुई? प्यारे बच्चों, अब आप सबने भी दिन के मुख्तलिफ़ औक़ात में अपना साया देखना है और महसूस करना है कि आपको कोई इसमें तब्दीली नज़र आई या नहीं। अहम निकात। ज़मीन सूरज के गिर्द मैदान में हरकत करती है। सुबह और शाम के वक्त चीज़ों के साए लंबे होते हैं। रोशनी रोशन जिस्म से खारिज होकर सीधे रास्ते पर चलती है। दिन के मुख्तलिफ़ औक़ात में साए की लंबाई मुख्तलिफ़ होती है। ज़मीन अपने महवर के गिर्द मगरिब से मशरिक की जानिब घूमती है।
कुतुब नुमा से सिमतें मालूम की जाती है। ज़मीन की हरकत की वजह से मौसम बनते हैं। साया रोशन जिस्म के मुखालिफ सिमत में बनता है। बुनियादी सिमतें चार हैं, मशरिक, मगरिब, शुमाल और जनूब। ज़मीन के घूमने की वजह से दिन और रात बनते हैं। ज़मीन अपने महवर के गिर्द 24 घंटों में एक चक्कर मुकम्मल करती है। जब रोशनी के रास्ते में कोई गैर शफाफ जिस्म आ जाए तो इसका साया बनता है।